दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताया है कि आप HDFC bank का car loan का प्रोसेस आप किस तरीके से कर सकते हो। पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि अगर आपको HDFC bank के नेट बैंकिंग पे अगर आपको ऑफर सेक्शन में अगर आपको car loan का अगर ऑफर आता है तो आप किस तरीके से उसका प्रोसेस कर सकते हो। उस वीडियो का लिंक इस आई बटन में भी आप चेक कर सकते हो, नहीं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उस वीडियो को तो चाहो तो आप वो वीडियो भी देख सकते हो। तो इस वीडियो में हमने आपको बताया है कि अगर आपको HDFC bank की तरफ से अगर आपको car loan का ऑफर नहीं आता है तो आप किस प्रकार से आप प्रोसेस कर सकते हो। तो चलिए बिना समय गवाए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको क्रोम ब्राउज़र पे आना है। यहाँ पे आपको सर्च करना है hdfcbank.com। इस वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, चाहो तो आप डायरेक्टली उस पर क्लिक करके इस वेबसाइट पे आ सकते हो। जैसे ये वेबसाइट ओपन हो जाएगा तो कुछ ऐसा इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाता है। तो आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो लोन एंड EMI पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे फिर से पॉपुलर लोन, यहाँ पे home loan, personal business growth loan, two wheeler loan, easy EMI, consumer loan, two wheeler loan, super bike loan, new car loan. तो आपको न्यू car loan पे आपको क्लिक करना रहता है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे कुछ इंटरेस्ट वगैरह शो हो जाता है आपको कितने, अगर आपको इतने अमाउंट तक का लोन चाहिए तो आपको कैलकुलेट कर सकते हो अपने लोन को। तो अभी हम अप्लाई कैसे करेंगे ये जानते हैं। तो आपको यहाँ पे new car loan eligibility calculator, तो आपको इस पर क्लिक करना रहता है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे एक नया टैब ओपन होता है। यहाँ पे आपको सिंपली सा प्रोसेस है, आपको हम बताते हैं। तो यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना रहता है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पे टिक मार्क करके प्रोसीड पे क्लिक करना रहता है। ओके, तो हम यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालते हैं और प्रोसीड पे क्लिक करते हैं। तो जैसे हमने मोबाइल नंबर डाल दिया तो यहाँ पे OTP आता है हमारे मोबाइल नंबर पे। तो हम OTP यहाँ पे सबमिट करते हैं और आपको आगे का प्रोसेस बताते हैं। तो हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे OTP डालने के बाद। तो जैसे हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे हमारा अकाउंट नंबर आ जाता है। जैसे कि हमारा HDFC bank में अकाउंट है इसलिए वो account number and customer ID यहाँ पे शो हो जाता है। तो हम फिर से प्रोसीड पे क्लिक करते हैं। जैसे हम प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये सारा प्रोसेस आ जाता है। जैसे कि ऑटो लोन करंट, उससे पहले आपको यहाँ पे अपना नाम, first name and last name डालना रहता है। उसके बाद ये प्रोसेस आ जाता है कि आप कहाँ रहते हो। तो मैं यहाँ पे हम पुणे सिटी में रहते हैं तो इसलिए हम पुणे सिलेक्ट करके यहाँ पे आगे का प्रोसेस बताते हैं। यहाँ पे your current resident is, यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना रहता है। जैसे कि हम यहाँ पे हमारा खुद का हाउस है इसलिए हम ये करते हैं। तो यहाँ पे आपको एम्प्लॉयमेंट टाइप चॉइस करना रहता है। जैसे कि हम अगर आप सैलरीड पर्सन हो तो आप सैलरीड कर सकते हो, सैलरीड डॉक्टर हो, सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेस हो, सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेस हो, जो भी आप पर्सन हो यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हो। ओके, तो ये सिलेक्ट करने के बाद हम बिजनेस सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेस पे सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद टोटल वर्क एक्सपीरियंस आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना रहता है। जैसे हम यहाँ पे 3 साल करते हैं। और लेटेस्ट ITR, अगर आपके पास तो अगर आपके पास ITR है तो आप येस कर सकते हो, अगर आपके पास ITR नहीं है तो आप नो कर सकते हो। तो हमारे पास ITR है इसलिए हम येस पे क्लिक करते हैं और आगे का प्रोसेस करते हैं। यहाँ पे एप्लीकेशन टाइप आपको चॉइस करना है, जैसे कि यहाँ पे आपको आप जो कोई भी बिजनेस करते हो, अगर आप खुद का बिजनेस करते हो तो आप इंडिविजुअल सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको जो सिलेक्ट करना है आप वो सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि हम इंडिविजुअल है तो हम यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे लास्ट तो आप यहाँ पे लेटेस्ट ईयर डिप्रेशन सिलेक्ट कर सकते हो, जो भी अमाउंट है आप यहाँ पे डाल सकते हो। एंड नीचे की तरफ latest year profit after tax ये डाल सकते हो। ये दोनों चीज़ें डालने के बाद यहाँ पे आप क्लिक कीजिए। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आ जाता है कि ऑटो लोन प्रोसेस। तो हम यहाँ पे प्रोसेस पे क्लिक करते हैं। जैसे हम प्रोसेस पे क्लिक करेंगे थोड़ा टाइम लेता है तो हम थोड़ा वेट करते हैं। तो यहाँ पे आपको अपनी गाड़ी का मॉडल चॉइस करना रहता है। जैसे कि हम यहाँ पे अपना कौन सी भी गाड़ी का मॉडल चॉइस करते हैं, जैसे कि यहाँ पे स्कॉर्पियो हम सिलेक्ट करके देखते हैं। तो हम यहाँ पे महिंद्रा स्कॉर्पियो S3 select करते हैं। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कार का जो प्राइस है एक शोरूम वो है 9,91,800 रुपीज़। ओके, तो हम गेट ऑफर पे क्लिक करते हैं, देखते हैं कि हमें कितने अमाउंट तक लोन मिल सकता है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो congratulation your pre approved offer, you have pre approved offer of loan amount 15 lakh. तो हमारे अकाउंट पे 15 लाख का car loan का ऑफर अभी है, इसलिए हमें यहाँ पे 9,40,000 का एक शोरूम, जो भी एक शोरूम प्राइस होता है उसका हमें 100% एक शोरूम प्राइस का लोन हो जाता है। 100% ऑन रोड फंडिंग नहीं होता है, हमें खाली एक शोरूम का जो भी प्राइस रहता है उसी अमाउंट का हमें लोन यहाँ पे प्रोवाइड हो जाता है। ओके, तो आपको यहाँ पे अपना जो भी आपको लोन अमाउंट करना है वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि अभी हम अगर हमको 9 लाख का लोन करना चाहिए, अभी हम 8 लाख का देखते, अगर हम 8 लाख का लोन करवाते हैं वो भी 4 या 3 साल के लिए करवाते हो तो हमें जो मंथली EMI आएगा वो है 25,626 रुपये आएगा और रेट ऑफ इंटरेस्ट हमें 9.5% का हमें लगेगा। अगर हम 4 साल के लिए करवाते हो तो हमारा जो EMI है 20,099 रुपीज़ आ जाएगा। जो भी हमें यहाँ पे प्लान सिलेक्ट करना रहता है EMI को, वो हम यहाँ पे लोन एंड जो भी हमें टेन्योर सिलेक्ट करना रहता है वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। तो हम यहाँ पे 9 लाख सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पे 4 साल के लिए। ओके, तो यहाँ पे आप अगर आपको इससे भी ज़्यादा अगर आपको लोन चाहिए होता है, यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे लिए अभी 9,40,000 का ही लोन अवेलेबल है। अगर आपको ज़्यादा का लोन चाहिए तो आप I need a largest loan पे आप क्लिक कर सकते हो। अगर आपको इतना ही लोन चाहिए तो आप अप्लाई now पे क्लिक कर सकते हो। अप्लाई now पे क्लिक करने के बाद तो आपको यहाँ पे do you want vehicle delivery within 7 days, अगर आप 7 दिन के अंदर आपके गाड़ी लेना चाहते हो तो आप येस कर सकते हो, अगर नहीं तो आप नो भी कर सकते हो। ये ये सिलेक्ट करने के बाद आप कंटिन्यू पे क्लिक कीजिए। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना कम्युनिकेशन एड्रेस डालना रहता है, जैसे कि हमारा जो भी एड्रेस है यहाँ पे वो आ जाता है। कम्युनिकेशन एड्रेस डालने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना रहता है। ओके, तो यहाँ पे आपको रेफरेंस डिटेल यहाँ पे डालनी रहती है। रेफरेंस डिटेल डालने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना रहता है। तो आपको यहाँ पे कस्टमर कैटेगरी सिलेक्ट करनी रहती है, जैसे कि प्रोफाइल ऑफ कस्टमर, जो भी आपको सिलेक्ट करना है वो आप यहाँ पे सिलेक्ट करके कंटिन्यू पे क्लिक कर सकते हो। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे आपको यहाँ पे एडिशनल डिटेल यहाँ पे डालने रहते हैं, जैसे कि आपका अकाउंट नंबर ऑलरेडी यहाँ पे आ जाता है, अकाउंट टाइप भी यहाँ पे आ जाता है, प्रोफेशन आपको सिलेक्ट करना रहता है यहाँ पे, और आपको यहाँ पे अपनी कास्ट सिलेक्ट करनी रहती है। कास्ट सिलेक्ट करने के बाद आपको लोन पर्पस आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना रहता है। ये सब डिटेल डालने के बाद आप कंटिन्यू पे क्लिक कीजिए। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको upload below documents of fast process of your loan, आपको यहाँ पे इनकम प्रूफ देना रहता है। इनकम प्रूफ में आप क्या क्या दे सकते हो, जैसे कि अपॉइंटमेंट लेटर दे सकते हो, लास्ट ईयर का आप असाइनमेंट ऑर्डर दे सकते हो, बैंक स्टेटमेंट दे सकते हो, क्रेडिट कार्ड कॉपी दे सकते हो, क्रेडिट कार्ड स्टेटमेंट भी आप देख सकते हो, फॉर्म 16 भी आप देख सकते हो, ITR 2 साल का भी आप दे सकते हो। आप यहाँ पे सैलरी की स्लिप भी दे सकते हो 12 मंथ की। इनमें से आप कोई भी डॉक्यूमेंट्स आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। जैसे आप अपलोड करोगे, जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे आपका ये प्रोसेस हो जाएगा और आपको HDFC bank की तरफ से कॉल आ जाएगा और आपको डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट करने के लिए जो भी उनका एम्प्लॉयज रहेगा वो आ जाएगा आपके रजिस्टर एड्रेस पे।
तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए, क्योंकि ऐसी नॉलेजेबल वीडियो हम आपके लिए हर रोज लाते रहते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं ऐसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।